लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी अब बागी नेताओं को मनाने में जुट गई है। एक दिन पहले ही बीजेपी ने चित्तौड़गढ़ से निर्दलीय विधायक chandrabhan simghakya को मनाकर फिर से अपने पाले में कर लिया, तो अब बीजेपी की नजर बाड़मेर जिले के शिव विधानसभा से निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी पर है, क्योंकि भाटी ने अपनी देवदर्शन यात्रा शुरू कर बीजेपी को सोचने पर मजबूर कर दिया है। भाटी की यात्रा में उमड़ रही भीड़ ने भी बीजेपी को परेशान करके रख दिया है। शिव विधानसभा सीट से रविंद्र सिंह भाटी और बाड़मेर विधानसभा से डॉक्टर प्रियंका चौधरी ने बीजेपी से बागी होकर चुनाव तो जीत लिया, लेकिन बीजेपी ने दोनों निर्दलीय विधायक को किसी तरह का कोई भाव नहीं दिया। कहा जा रहा है कि इसी बात को लेकर भाटी लोकसभा चुनाव लड़ने का मनसा बनाकर बीजेपी पर दबाव बना रहे हैं। रविंद्र सिंह भाटी ने अब तक लोकसभा चुनाव लड़ने की कोई औपचारिक घोषणा तो नहीं की है, लेकिन वो कई बार कह चुके हैं कि जनता मेरा परिवार है और जनता जो चाहेगी इस आधार पर आगे कोई निर्णय लूंगा। शिव से निर्दलीय विधायक और युवा नेता रविंद्र सिंह भाटी का पूरे प्रदेश के युवाओं में विशेष क्रेज है। भाटी जहां भी जाते हैं उनके लिए हजारों की भीड़ उमड़ उमड़ कर आती है। हालिया दिनों में भाटी पहले जैसलमेर तो बाद में बाड़मेर के देवदर्शन यात्रा पर हैं। इस यात्रा में उमड़ रही भीड़ ने बीजेपी की धड़कनें बढ़ा दी हैं। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि chandrabhan simghakya की तरह ही बीजेपी रविंद्र सिंह भाटी को भी जल्द मना लेगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या भाटी को बीजेपी मना पाएगी या भाटी बाड़मेर जैसलमेर सीट पर चुनाव लड़कर बीजेपी का खेल बिगाड़ देंगे। इसी को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म है। अब अगले कुछ दिनों में ही स्थिति साफ हो पाएगी। धन्यवाद।